नमस्कार, जय भवानी दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Ambition Classes 2019 में। तो दोस्तों, जैसा कि हम अलग अलग क्लास पर डिस्कस कर रहे हैं अलग अलग चैप्टर से, तो आज हम कुछ स्टूडेंट्स की डिमांड पर आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका चैप्टर का नाम होगा alcohol Phenol ether. जी हाँ दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ से ये चैप्टर लेके आए हैं alcohol Phenol एंड ether. तो सबसे पहले हम चैप्टर का नाम ही डाल लेते हैं, alcohol Phenol एंड ether, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि सर इस पर वीडियो बनाइए क्योंकि हमें इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों आज उन्हीं की स्टूडेंट्स के लिए और हम मेरे सारे स्टूडेंट्स के उन्हीं के लिए तो बोल दूंगा, और मैं कहूँगा मेरे सारे अपने प्रिय सारे लवली स्टूडेंट्स के लिए मेरे ये वीडियो रहने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों बात आती है कि सिंपल कोई भी चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं, कोई भी चीज़ स्टार्ट करते हैं, तो पहले उसके बारे में जान ले जान लेते हैं, जैसा कि हम अपना बताते हैं, क्योंकि हमारा मोटो ही होता है बेसिक टू एडवांस, क्योंकि पहले बेसिक चीज़ें डालेंगे और धीरे धीरे फिर एडवांस चीज़ें जानते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे alcohol क्या है, Phenol क्या है और ether क्या चीज़ होती है। ओके, तो दोस्तों बिना देर किए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों हम alcohol के बारे में। <clears throat> Alcohols एक्चुअली में होता क्या है? Alcohols हम ये जानते हैं, सभी जानते हैं, क्लास टेंथ में भी पढ़ा है, ट्वेल्थ में भी पढ़ा है, और हम जानते हैं कि alcohol क्या होता है। Alcohol वो कंपाउंड होता है जिसमें OH ग्रुप प्रेजेंट होता है। अब कहेंगे OH तो इसमें भी होता है, Phenol में भी, तो फिर इनको पता कैसे करेंगे? तो दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या होती है कि ये पता करते हैं कि OH ग्रुप तो होता है पर किसके साथ अटैच्ड होता है। Means alcohol are those hydro और those compound in which OH is attached to the aliphatic hydrocarbon. Okay, तो means what? Alcohols, alcohols are those hydrocarbon, are those compounds, are those compounds in which OH group, in which OH group is present, in which OH group is present, which is attached, which is attached, which is attached to the aliphatic, aliphatic hydrocarbon, hydrocarbon. तो दोस्तों एलिफेटिक के बारे में आप लोगों को पता होगा, ये चेन में होते हैं या सिंपल स्ट्रेट चेन हो या ब्रांच चेन हो, ओपन चेन स्ट्रक्चर होना चाहिए। तो ओपन चेन का मतलब जैसे कि हम बना देते हैं C S three, C S two, C S three, ये ओपन चेन हो गया। या फिर हम कहते हैं C S three, C H, C H two, C S three, यहाँ पर क्या हो गया, सी एस थ्री हो गया, ये भी हो गया, इसको भी हम क्या एलिफेटिक बोलेंगे।
C S three C, C S three C C S three, this one is the C S three, this one is the C S three, this one also the aliphatic. ये सारे के सारे एलिफेटिक होते हैं। एरोमेटिक दूसरे आते हैं, एरोमेटिक आएंगे जिसमें क्या आ जाएगा, रिंग आ जाएंगे, बेंजीन रिंग्स है, वो एरोमेटिक होंगे। ये सब एलिफेटिक है। तो हमने कहा ओ एच ग्रुप किस प्रेजेंट होता है ऐसे कंपाउंड, और ये किसके साथ जुड़ा होता है, इन जैसे कंपाउंड के साथ जुड़ा होता है, उसे हम क्या बोलेंगे, एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन बोलेंगे, जो सिंपल चेन में हो या ब्रांच में हो। ओके, तो दोस्तों बात करेंगे सबसे पहले बनते कैसे हैं। It is formed, it is formed by the replacement, it is formed by the replacement of hydrogen, of hydrogen atom, by the replacement of hydrogen atom from aliphatic, from aliphatic hydrocarbon, from aliphatic hydrocarbon by what? By OH group, by OH group. तो दोस्तों सिंपल सी बात होती है कि क्या होता है कि बनता कैसे है, जब किसी भी एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन से हाइड्रोजन एटम रिमूव हो जाता है, और किसके द्वारा, OH ग्रुप के द्वारा, तो ये क्या हो जाते हैं, alcohol हमारे बन जाते हैं। ओके, एग्जाम्पल में अगर बात देखा जाए, example is what, methanol, methanol in bracket is the what, C S three O H, the formula. Ethanol in bracket C S three C H two O H, this is the complete what, open formula, open formula ना, ओपन चेन फॉर्मूला। और वैसे अगर ethanol C two H five O H, then ether propanol, propanol this one is the C S three C H two C H two O H and comma E T C, ये इसके एग्जाम्पल्स होते हैं। ओके, बात आती है इसके जनरल फॉर्मूले की, तो general formula, the general formula of alcohols, alcohols is what, R O H, इसका ये फॉर्मूला होता है। और we can and molecular formula, and molecular formula is what, and molecular formula is C N H two N plus one, इधर साइड में लिख देते हैं दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा कंसिस्टेंट हो जाएगा, C N H two N plus one and then O H. Okay, they, they also form, they also form homologous series, homologous series. And the last and most important point is what? Last point ये आता है कि alcohols, alcohols contain, alcohols contain one or more, one or more what? OH group, one or more OH group, OH group. The suffix, the suffix of alcohol, alcohols is what? What ol, suffix ol, and prefix, and prefix of alcohols is, alcohols is hydroxy, hydroxy. Okay, तो दोस्तों ये पूरी इंफॉर्मेशन किसके बारे में है? Alcohols के बारे में है। तो ओके दोस्तों, एक बार और पढ़ लेते हैं क्या है ये, क्या चीज़ नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं इसकी। Alcohols वो कंपाउंड होते हैं जिसमें OH ग्रुप होता है। ओके, मीन्स alcohol वो कंपाउंड होते हैं जिसमें OH ग्रुप होता है, which is attached to the aliphatic hydrocarbon, जो कि OH ग्रुप तो होता है but this OH group attach to the aliphatic hydrocarbon. Okay, it is formed, कब बनता है? By the replacement of hydrogen atom from aliphatic hydrocarbon. बनता कैसे है? जब हम एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन से हाइड्रोजन एटम को रिमूव करते हैं, और ये रिमूव किसके द्वारा होता है? OH के द्वारा रिमूव होता है। ओके, एग्जाम्पल बात आती है मेथनॉल फॉर्मूला ये, इथेनॉल फॉर्मूला ये, प्रोपेनॉल फॉर्मूला ये। Why is this formula called propanol? Because three carbon atom, one two three carbon atoms, three carbon atom means propane, remove E by OH, OH means all, propanol. बात आती है जनरल फॉर्मूले की। जनरल फॉर्मूला alcohols का होता है ROH। Molecular फॉर्मूले की बात आएगी तो फॉर्मूला होता है C N H two N plus one O H. Okay, ये भी दूसरों की तरह होमोलोजियस सीरीज बनाते हैं। क्लियर है ना बात? बात करें alcohols में क्या होते हैं, एक या एक से ज़्यादा OH ग्रुप होते हैं, हो सकते हैं, एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा OH ग्रुप हो सकते हैं alcohols में। सफिक्स की बात करें तो सफिक्स क्या आता है? ओल आता है, सफिक्स ओल आता है। और बात करेंगे प्रीफिक्स की तो प्रीफिक्स क्या आता है दोस्तों, इसमें हाइड्रोक्सी आता है। तो ये थोड़ी सी बेसिक इंफॉर्मेशन किसके बारे में थी? Alcohol के बारे में थी। दोस्तों चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, क्योंकि अभी बेसिक चीज़ें पढ़ने का टाइम है, जब तक हम बेसिक चीज़ें नहीं पढ़ेंगे एडवांस हमें समझ में नहीं आएंगी। ओके, तो दोस्तों चैनल को लाइक share सब्सक्राइब भी करते रहिए साथ साथ में, और अपने दोस्तों को share करते रहिए ताकि हमें आपका सपोर्ट मिलता रहे, हमें एक एनर्जी मिलती रहे आगे वीडियोस बनाने की।
ओके दोस्तों, बात करेंगे हम Phenol के बारे में। फिनोल्स के बारे में क्या होता है, Phenol के बारे में पढ़ेंगे क्या। Phenol, Phenol की बात आती है तो हम यहां लिखेंगे phenol. Phenol are those compound, phenol are those compound in which OH group is present which is attached to the aromatic hydrocarbon. Aromatic, इसमें इतना डिफरेंस आने वाला है। किसमें होता है ये, किसके साथ अटैच होता है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के साथ अटैच होता है। It is formed by the replacement of H atom from aromatic, not aliphatic, from aromatic, aromatic hydrocarbon. Okay, यही थोड़ा डिफरेंस आ रहा है थोड़ा थोड़ा, ओके ना, यही हमारा डिफरेंस है, aromatic hydrocarbon by OH groups. Okay, example is what, this one not a methanol, only phenol. ये कुछ एग्जाम्पल इसमें ये वाले नहीं होंगे बेटा, ये alcohol के एग्जाम्पल है। इसमें एग्जाम्पल क्या आता है, सिर्फ एक ही एग्जाम्पल क्या होता है, Phenol. Phenol ही एग्जाम्पल होता है। और we can say the hydro formula is what, formula is C six H five O H, this is the molecular formula. और we can say that this name is what, hydroxybenzene. Hydroxybenzene भी हम इसको दूसरे नाम से कहते हैं, hydroxybenzene. Okay, the general formula for the general formula of phenol is, phenol is what, this one is the A R, A R O H. A R O H का मतलब होता है एराइल ग्रुप आ जाता है बेटा, इसमें एराइल ग्रुप आ जाएगा। ओके, अब मोलिकुलर फॉर्मूले की इसमें बात हम कुछ करते नहीं। मोलिकुलर फॉर्मूला इस क्या होता है, हमें मोलिकुलर फॉर्मूला लिखेंगे तो सिंपल इसका C six H five O H इसका मोलिकुलर फॉर्मूला हो गया। ये कोई होमोलोजियस सीरीज नहीं बनाते हैं, ओके, ये कोई होमोलोजियस सीरीज नहीं बनाते हैं। दूसरी बात alcohol, alcohol की जगह हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, Phenol. पहले स्क्रीनशॉट लिया था ना, हाँ। Phenol contain only one, phenol contain only one, one O H group. Phenol में सिर्फ क्या होता है, सिर्फ एक ओ एच ग्रुप ही होता है। ओके, कितना होता है Phenol में, सिर्फ एक ओ एच ग्रुप ही होता है, ज्यादा नहीं होते। बात आती है the suffix of, the suffix, तो इसमें कुछ होता ही नहीं दोस्तों, इसमें सब यही होता है और हम बात इसमें कह नहीं सकते, इतना ही हमारा क्या होता है Phenol के बारे में पढ़ लेते हैं फिर से। Phenol वो कंपाउंड होते हैं जिसमें OH ग्रुप तो होता है, बट OH ग्रुप किसके साथ जुड़ा होता है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के साथ जुड़ा होता है।
Phenol alcohol की बात आई तो alcohol में क्या था, एलिफेटिक के साथ जुड़ा होता था, बट इसमें एरोमेटिक के साथ जुड़ा होता है। आगे बात करते हैं, it is formed by the replacement of H atom from aromatic hydrocarbon by O H group. Same है, कुछ नहीं है, थोड़ा डिफरेंस आएगा कि ये कैसे बनता है। ये जब एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन से एक हाइड्रोजन एटम रिप्लेस हो जाता है, किसके द्वारा, ओ एच के द्वारा, तो हमारा क्या बन जाता है, Phenol बन जाता है। Phenol, इसका एग्जाम्पल Phenol ही होगा या फिर हाइड्रोक्सी बेंजीन भी बोलते हैं। ओके, जनरल फॉर्मूले की बात आती है तो A R O H, A R का मतलब होता है इसमें aryl, A R Y L. अगर कोई भी बेंजीन रिंग होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, एराइल बोलते हैं, aryl. A R O H means aryl के साथ अगर बेंजीन बात आती है, benzene, this is the structure formula, this one is the O H. Aryl structure ये है, ओ एच ही हो गया, तो ये क्या हो गया, इसका फॉर्मूला हो गया कंप्लीट अगर in term of benzene. And molecular formula is C six H five O H. इसका फॉर्मूला अगर मोलिकुलर बात करेंगे C six H five O H आएगा। Phenol contain only one O H group, इसमें सिर्फ एक ही ओ एच ग्रुप आता है और ज़्यादा ओ एच ग्रुप नहीं होते हैं। ओके ना दोस्तों, I think ये समझ में आया होगा, चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। ओके दोस्तों, बात करेंगे तीसरा ether के बारे में बात करेंगे और फिर हम धीरे धीरे इसके प्रिपरेशन पर चलेंगे, आगे आगे टॉपिक्स लेके जाएंगे, इस पर रिएक्शंस आएंगी, बहुत सारी रिएक्शन इसमें आने वाली हैं, बट बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर रहने वाला है इसलिए। तो बात करेंगे, नेक्स्ट आता है ether. एक्चुअली ether क्या होता है? Ether are those, ethers are those hydrocarbon are those compounds, compounds in which, in which oxygen, in which oxy, in which oxy group is present between two alkyl groups, two alkyl groups. Is it clear? In other words, in other words, ethers, ether are those hydrocarbon, are those compounds, compounds in which, in which two alkyl groups, in which two alkyl group, in which two alkyl groups are attached, are attached or joined each other, or joined each other with the help of, With the help of what? With the help of oxygen atom, with the help of oxygen atom. Okay, बात आती है इसकी सिंपल, तो हमने बात आती कहें तो ether वो कंपाउंड होते हैं जिसमें ऑक्सी ग्रुप होता है, ओ ग्रुप होता है, किसमें प्रेजेंट होता है, कहां पर, दो एल्काइल ग्रुप के बीच में। और दूसरे वर्ड में हम ये भी कह सकते हैं ether वो कंपाउंड होते हैं जिसमें दो एल्काइल ग्रुप एक दूसरे के साथ अटैच्ड होते हैं, ज्वाइंट होते हैं, ठीक है, किसकी हेल्प से, ऑक्सीजन की हेल्प से। एग्जाम्पल अगर बात आती है तो क्या होता है, methoxymethane, methoxymethane formula is the C H three O C H three. तो दोस्तों इतने का part O C H three क्या है, मेथ, कार्बन कितना है, वन है, तो वन का मतलब मेथ, मेथ हो गया मिथेन, और जब ओ आ गया ओ सी एच थ्री तो क्या नाम हो गया, ऑक्सी, मेथोक्सी हो गया। और this one again is the carbon one, तो this one methane. बात करेंगे सिंपल, अभी समझ में नहीं आया होगा, देखो समझते हैं। C H three O C H three, C H three, C H three O C two H five, C two H five O C H three. तो दोस्तों हम तीनों की बात करते हैं क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे ऑक्सीजन के साथ ये जुड़ा हुआ है ओ सी एच थ्री, तो उस कार्बन वन होगा तो सिंपली हम इसको क्या बोलेंगे, मिथेन बोलेंगे, और ओ जब है तो क्या बोलेंगे, मेथोक्सी। सबसे पहले लास्ट वाला पार्ट हमें पहले लिखना पड़ता है, मेथोक्सी। बात आती है कार्बन अगेन एक है तो इसमें क्या नाम हो गया, मिथेन। एक एक चीज समझते रहना, इसका सिंपली नेम बता रहा हूँ। This one is the carbon two है तो इथेन हो गया, और ओ है तो क्या नाम हो गया, एथोक्सी। कार्बन वन है तो मिथेन, अगेन वन है ओ सी एस थ्री है तो एक कार्बन है तो मिथोक्सी, और कार्बन टू है तो इथेन। I think दोस्तों क्लियर हुआ होगा कि ये कैसे नाम इसका रखा जाता है। Okay, this one is what, methoxy methane. Methoxy methane means C S three O C S three, समझा होगा दोस्तों। ओके, नाउ अब बात करेंगे इसमें आगे बात करते हैं क्या, comma E T C, the general formula, the general formula of ether is R O, और we can say that R R dash O R dash R. Okay, और we can say the और आर ओ आर डैश। ये नहीं बोल सकते सिंपल, हम यही बोल सकते हैं R O R also. Okay, R O R, clear ना। अब बात करेंगे वेयर, इसको रफ कर देते हैं दोस्तों, अच्छा रहेगा, इसको रफ ही कर देते हैं। आप चाहो तो वीडियो को पीछे करके आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। Okay, means where where R and R dash are alkyl groups, are different alkyl groups, are different, mm-hmm, are different alkyl groups, alkyl groups. Is it clear? इसमें क्या R, R dash, O, O R। अब ये कहेंगे ये फॉर्मूला कैसे लिख दिया हमने, कहा सबसे पहले क्या यूज करेंगे, आर यूज करेंगे, दूसरा नहीं आर करेंगे, ओ लिखेंगे ओ, और आगे फिर पहला वाले लेंगे आर डैश। तो एक तो इससे ये बन गया, दूसरा क्या होगा आर डैश लेंगे और फिर ओ हो गया, और फिर दूसरा क्या हो गया आर। तो ये दोनों को मिला के हमने ये बना दिया आर, आर डैश ओ और आर डैश आर, ओके ना, ये ऐसे बनाया है। ओके, तो दोस्तों हम बात करते हैं इसमें क्या, तो ये क्या होता है कि ether कंपाउंड होता है जिसमें ऑक्सी ग्रुप प्रेजेंट होता है दो एल्काइल ग्रुप में। देखो इसमें दो एल्काइल ग्रुप है, ये है और ये एल्काइल ग्रुप है, ओके ना, ये alkyl group R R alkyl group है, दो एल्काइल ग्रुप आपस में किससे जुड़े हुए हैं, ऑक्सीजन से। Okay, in ether, in ether oxygen atom, oxygen atom has two lone pair of electron, two lone pair, two lone pair of electron. क्या होता है इसमें, lone, two lone pair of electron and two bond pair, and two bond pair, two bond pairs with two different, with two same और सेम और different, different alkyl group, alkyl group. तो दोस्तों इसमें एक बात और आती है, देखो यहाँ तक तो बताया था, जनरल फॉर्मूला ये होता है, या ये भी बोल सकते हैं वेयर आर आर डैश, इसमें दो डिफरेंट एल्काइल ग्रुप भी हो सकते हैं। ether की बात आती है, इसमें ऑक्सीजन एटम जो होता है, इस पर क्या होता है, अगर ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, oxygen atomic number is 8 and the electronic configuration is 2 6। ठीक है, कितने आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है, 6। तो हम कहेंगे 1 2 3 4 एंड 5 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, इसने क्या एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बॉन्ड बना लिया और एक इलेक्ट्रॉन इधर बॉन्ड बना लिया। तो how many lone pair of electron, 1 2 lone pair of electron and 2 bond pair, this one and this one, 2 bond pair with 2 same और डिफरेंट एल्काइल ग्रुप, जो दो डिफरेंट एल्काइल ग्रुप के साथ में होते हैं। ओके दोस्तों, एक छोटी सी बात और लिख लेते हैं, इफ, ये स्टार में बात आती है, if, if both, if both alkyl groups, if both alkyl groups, if both alkyl groups are same, attached to, attached to oxygen atom, atom, then this ether known as, then this ether known as symmetrical ether, symmetrical ether, whereas both groups, both alkyl groups, both alkyl groups are different, different then, then it is said, said to be unsymmetrical ether. What? Unsymmetrical ether. Ether. Okay, बात करते हैं इसमें क्या एग्जांपल अगर देखते हैं तो C S three O C S three दोनों सेम एल्काइल ग्रुप्स हैं, तो ये किसका एग्जांपल हुआ? सिमेट्रिकल का एग्जांपल हुआ, सिमेट्रिकल। और अगर सेकंड बात आती है C S three O C two H five, दोनों एल्काइल ग्रुप डिफरेंट है, ये मिथाइल है और इथाइल है, तो ये क्या हो गया? This one is the unsymmetrical ether हो चुका है। ओके दोस्तों, अब यहाँ से क्लियर हो जाएगा दोस्तों। ओके दोस्तों, उम्मीद है कि दिख रहा होगा। ये सिमेट्रिक, ये कैसा है, क्या होता है, ये तो सिमेट्रिकल ether है और ये अनसिमेट्रिकल ether है, क्योंकि दोनों अल्काइल ग्रुप सेम होंगे तो सिमेट्रिकल, दोनों डिफरेंट होंगे तो अनसिमेट्रिकल। ओके दोस्तों, एक बार और यहाँ से हाईलाइट कर लेते हैं। ether में ऑक्सीजन एटम पर टू लोन पेयर होते हैं, जबकि दो बॉन्ड पेयर होते हैं दोनों एल्काइल के साथ। ओके, अगर करें तो दोनों एल्काइल ग्रुप अगर सेम होंगे तो क्या होगा, सिमेट्रिकल ether, और दोनों अगर डिफरेंट होंगे एल्काइल ग्रुप तो क्या होता है, अनसिमेट्रिकल ether होता है। तो दोस्तों आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ओके दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही था। आगे क्लास में आगे लेके चलेंगे इस चैप्टर को, अलग अलग टॉपिक्स लेके आएंगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि समझ में आया होगा टॉपिक्स ये। अगर समझ में आया तो दोस्तों ट्रूली चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। ओके दोस्तों, अब मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।